कल घर में एक लड़ाई हुई, काफी लड़ाई हुई जिसको राकि सावथ भी मानती थे कि सबसे ज़ादा फोटेज मिल जाएगी, एपिसोड में वही सब चला जाएगा बताते हैं आपको इस वीडियो पे, हेलो दूसस लीसा गंगानी, यहाँ पर देखें, रुबीना और राहुल की जो लड़ाई है, वो कोई नहीं नहीं है, पहली बार नहीं हो रही है, और ना ही इनके डिफरेंसे ऐसा है कि किसी को नहीं पता हूँ, लेकिन डिफरेंसे स्टा करना चाता हूँ, मैं रुबीना के साथ तोड़ा सा रिस्पेक्टफुल रहना चाता हूँ, ऐसे में उन्होंने रुबीना को नॉमिनेट कर दिया, वो भी बहुत ही लेम रीजन देते हुए, यहाँ पर रुबीना जो है न, वो मुझको लगता है कि अभिनाव के साथ साथ में नॉमिनेशन में आने चाहिए, और इन दोनों के बीच में से जो होगा वो देखना चाहिए, अभिनाव और रुबीना इंडिविज्वल कंटेस्टेंस हैं, कितनी बार बोले, अगर किसी का फैंडम किसी और को सपोर्ट करता है, तो वो तो गलती नहीं है, अभिनाव की या रुबीना की, यहां भी हो सकता है कि कई मौकों पर जास्मिन का फैंडम अली को सपोर्ट करें, या अली का फैंडम राहुल को सपोर्ट करें, या फिर आपस में कोई फैंडम जिनके कंटेस्टेंस नॉमिनेटेट नहीं हैं, तो वो किसी और को सपोर्ट करें, अब व्य था चलिए ठीक है राहुल वैदे ने दे दिया तो कोई बात नहीं उसके बाद वो बोलते हैं अगोरेटेटिव टोन और रूट टोन मुझे रुबीना की पसंद नहीं है चलिए ये एक मुद्दा हो सकता है कि आपको किसी की टोन पसंद नहीं बात करने का तरीका पसंद नही करें हैं बहुत सही राहुल वैदे अब इस पर रुबीना आ जो Vogil से इस पर स्कॉशन कर 가능 है क्योंकि करना कहीं उनको लगता है कि राहुल वैदे जो बोलते है उसको साधिन करती है जर्क बार्प समर्षन को राहुल वैदे ने बोला है तो यहाँ पर रुबीना ने कहा चलो for once and for all I want to clear this with Rahul Behz and with every housemate कि कोई भी preconceived notions ना रखे कि मैं authoritative हूँ या rude हूँ क्योंकि लड़ाई में जो tone निकलते that is not the person वो सिर्फ एक person का side होता लेकिन actual person तो वो होता जो वो पूरे time रहता है तो यहाँ पर रुबीना वही समझाने की खोशिश करें थे राहूल को कि मेरी authoritative tone अगर निकलती है मैं rude होती हूँ तो हर इंसान rude हो जाता है लड़ाई के दौरान कोई लड़ाई प्याठ से नहीं करेगा they become rude because they are angry लेकिन वो जरूरी नहीं है कि वही इंसान के actual personality हो actual personality बोलचाल की तरीका tone होती है जो मैं regularly रखती हूँ क्या regular tone में मैं आपको rude नजराई तो यहाँ पर राहूल वैदे कहते हैं नहीं तो मैं तो लड़ाई के साब से आप से बात करूँगा यहाँ पर जास्मिन भासीन भी तूट पड़ती है लड़ाई में superiority complex एक और बार गिनवा के चली जाते है रुबीना का क्योंकि रुबीना कहते है मैं किसी और के साब से अपने आपको चेंज नहीं करूँगी तो वो करना भी नहीं चाहिए you are grown-ups you have made a personality of your own over the years ऐसे मैं आप 15 दिन से पुराने दोस्ट से मिले या फिर एक 15 दिन पुराने competitor से मिलकर आप अपनी personality क्यों change करेंगे this is no sign of superiority complex but a sign of loving your personality चलिए वो भी छोड़ दीजो उनके साब से होगा superiority complex लेकिन यहाँ पर अंजाम क्या हुआ कुछ समझ में नहीं आया अंजाम यह हुआ कि रुबीना राहूल की लड़ाई थमी जाके अभिना वा राहूल की लड़ाई पर लेकिन आपके हिसाब से कौन था सही कौन था गलत आप ज़रूर लिखकर बताएं साथ हमाँ चानल लिखते रही क्योंकि ऐसी खबरें सी exclusive news हम आप तक हमेशा पहुचाते रहेंगे